शरीर के लिए अच्छी नींद दवा की तरह काम करती है अगर आप नींद में कमी कर देंगे या फिर रोजाना नींद पैटर्न में बदलाव करेंगे तो शरीर को रिलेक्स नहीं मिल पाएगा और आपको शारिरिक के साथ ही मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ेगा आपके मन में कुछ प्रशना सकते हैं जैसे कि नींद कितनी लेनी चाहिए, कब लेनी चाहिए, कौन से फैक्टर नींद को प्रभावित करते हैं, अच्छी नींद की जरूरत, फुल्थी स्लीप, आखिर क्यों है? अगर आप उन कई रातों को काम करते हैं, जब आपको सोना चाहिए था, तो जल्दी ही आपका शरीर नेगेटिव इफेक्ट दिखाना शुरू कर देगा नींद न पूरी होने से न केवल आप थकावट, तनाव, चिडचिड़ापन महसूस करेंगे बलकि आपको कई गंभीर समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है पर्याप्त नींद, इनफ स्लीप, न मिल पाने के कारण हमें इन बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है जो हार्ट, अटैक या स्ट्रोक का वार्निंग सिगनल हो सकता है कम सोने या लगातार अधिक सोने का एडनोसाइन लवल पर प्रभाव पड़ता है और बलड ग्यूकोस के स्तर में व्रिधी का कारण बनता है यह जो स्लिप, एपनिया और मधुमेह का कारण बन सकता है रात के सोने के पैटर्न का पूरी तरह से उल्टा हो सकता है जिससे हमें परियाप्त नींद नहीं मिल पाती अल्जाइमर से पीडित लोगों को अकसर रात को परियाप्त नींद लेने में कठिनाई होती है जानिये रात की पूरी नींद, इनफ स्लीप, पाने के लिए हम क्या कर सकते हैं अगर आप दिन में सोते हैं, तो आपको रात में परियाप्त नींद आने में परेशानी हो सकती है इसलिए अपनी दिन की नींद में कठोती करें आप सोने से पहले आराम और खुद के लिए समय निकालें नींद से पहले गुनबुने पानी से स्नान, कोई किताब पढ़ना या कोई अच्छा म्यूजिक सुनना आपको अच्छी नींद में मदद कर सकता है अगर आप रोजाना एक ही समय पर सोते हैं और रोजाना इसका पालन करते हैं तो इससे आपको रोजाना सही समय पर सोने और आराम मिलने में मदद मिलेगी यही नहीं आपको परियाप्त नींद इनफ स्लीप के साथ ही साउंड स्लिप भी मिलेगी सोने के एक घंटे पहले तक स्मार्टफोन, कम्प्यूटर और टीवी का प्रयोग न करें इस तरह की डिवाइस एक नीली रोशनी का उचसर जन करती है जो नींद के हार्मोन मेलाटोनिन को दबा देती है जिससे पर्याप्त नींद इनफ स्लीप में समस्या आती है शांत वातावर्ण में सोना आपकी नींद की गुनवत्ता, क्वालिटी स्लीप को सुधारेगा इसके लिए सुनिश्चित करें कि आपका बिस्तर आपको सही सपोर्ट, आराम और स्पेस प्रदान करें इसके साथ ही आपके कमरे का तापमान सही होना चाहिए दूध, चिकन, सबजिया और फल आदी इनमें रसायन, ट्रिप्टोफैन और सेरोटोनिन होते हैं जो मेलाटोनिन के उतपादन के लिए महत्वपूर्ण हैं जो हार्मोन नींद को बढ़ावा देता है सोने से पहले कॉफी, शराब और अधिक मात्रा में भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए इसके अलावा जंक फूड, अधिक मिर्च, मसाले वाले आहार भी आपकी नींद के चक्र पर असर डाल सकता है कुछ लोगों का मानना है कि अगर वे सोने से दो घंटे पहले व्यायाम करते हैं, तो इससे नींद आना मुश्किल हो जाता है लेकिन रोजाना व्यायाम करने और सक्रिय रहने से आपको अच्छी नींद आती है निकोटीन एक उत्तेजक है, जो धूमरपान करने वालों की नींद को प्रभावित करता है जितना अधिक आप धूमरपान करते हैं, उतनी अधिक संभावना है कि आप अनिद्रा का शिकार हो सकते हैं हार्ट की समस्या, गठिया, आर्थराइटिस, पार्किंसन रोग और कैंसर जैसी बीमारियों का असर भी आपकी साउंड स्लिप पर हो सकता है रिष्टे आपकी नींद को प्रभावित करते हैं किसी प्रियजन, विशेश रूप से परिवार के किसी सदस्य के साथ समस्या या अन्य परेशानी आपको पूरी रात जगा कर रख सकती है